हेलो फ्रेंड्स, मैं रागिनी और आज की इस वीडियो में हम सीखेंगे बिल्कुल रेडीमेड के जैसा नाइटी का कटिंग और स्टिचिंग। तो फ्रेंड्स देखिए, एक एक चीज़ मैं बिल्कुल बारीकी से आप लोग को समझाऊंगी ताकि एक ही बार में आप लोग एक अच्छा नाइटी बना के रेडी कर सकें अपने लिए। इसलिए वीडियो में एंड तक बने रहें और कुछ नया सीखें। इसे बनाने के लिए यहाँ पर हम तीन मीटर कपड़ा लिए हैं क्योंकि फुल लंबाई में हमें नाइटी बनाना है। नाइटी का टोटल लंबाई हमें चौवन इंच रेडी करना है। यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, लंबाई की साइड से इसको डबल फोल्ड करेंगे और सबसे पहले टॉप पार्ट की कटिंग के लिए कपड़े को डबल फोल्ड करने के बाद से यहाँ पर आपको बारह इंच पे मार्किंग करना है। इसी तरह से बारह बारह इंच पे पूरा मार्क करके एक सीधा लाइन ड्रॉ कर लेंगे और सबसे पहले हम टॉप पार्ट को कट करेंगे। एक चीज़ का आपको ध्यान देना है, लाइनिंग जिस टाइप से आपका हो उस टाइप से आपको कटिंग करना है। हमारा यहाँ लाइनिंग खड़े में है तो फिर हम कपड़े को लंबाई की साइड से फोल्ड करके कटिंग करते जाएंगे। अब देखिए यहाँ पर बारह इंच की लंबाई में इसको कट कर लेंगे और कट करने के बाद से इसको करेंगे साइड में। पहले हमारा डबल फोल्ड था, अब फोर फोल्ड हो गया है। तो फ्रंट और बैक दोनों साइड का हम एक ही साथ कट कर रहे हैं। दस इंच, साढ़े दस इंच इसका चौड़ाई और बारह इंच लंबाई लिए हैं। ऊपर से आपको शोल्डर लेना है सात इंच दो पॉइंट, क्योंकि नाइटी में फुल शोल्डर लेते हैं हम लोग। यहाँ पर आर्म होल की लंबाई भी हम सात इंच दो पॉइंट ही लेंगे। बोट नेक में नाइटी बनेगा। यहाँ पर देखिए इस लाइन को आपस में मिलाएंगे और यहाँ पे सीने का चौथाई भाग ले लेंगे तो साढ़े नौ इंच लेंगे। यहाँ पर कमर का चौथाई भाग साढ़े आठ इंच, आप अपने साइज के हिसाब से लीजिएगा। नाइटी कभी भी आप ब्लाउज या कुर्ती से एक इंच लूजिंग देके ही बनाइएगा। ऊपर से आधा इंच हम डाउन करेंगे शोल्डर को और इस तरह से डाउन करने के बाद से अब हम इसी मार्किंग के ऊपर कटिंग कर लेंगे। बस आपको अपना मार्किंग अपने साइज के हिसाब से करना है। यहाँ पर देखिए इसको कट कर लेंगे। कट करने के बाद से देखिए अब साइड से भी हम दो पॉइंट कपड़ा हमारा थोड़ा सा तिरछा था उसको बराबर कर लेंगे। यहाँ पे कट लगाएंगे जहाँ पे आपका सीने का माप आ रहा है। और अब देखिए यहाँ पे दोनों पार्ट को हम अलग अलग करके गले की कटिंग कर लेंगे। ये हमारा फ्रंट पार्ट का गला कट रहा है तो इसका चौड़ाई हम ऊपर से तीन इंच ले लेंगे गले का चौड़ाई, और लंबाई यहाँ पे हम साढ़े पाँच इंच ले रहे हैं। लाइन को सीधा करेंगे। यहाँ पे बॉक्स रेडी करने के बाद से अब हम इसमें सिंपली गोल गले का शेप दे रहे हैं। आप अपने पसंद के हिसाब से दूसरा नेक भी इसमें ड्रॉ कर सकते हैं। आर्म होल में हम आधा इंच कपड़ा छांट लेंगे फ्रंट पार्ट में और इस तरह से पहले गले की कटिंग कर लेंगे।
यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, गले को कट करने के बाद से हम इसको करेंगे साइड में और बैक का गला कट करेंगे। तो इसमें भी देखिए फ्रेंड्स, गले की चौड़ाई यहाँ पे तीन इंच दो पॉइंट और लंबाई भी हम तीन इंच दो पॉइंट ही ले रहे हैं, क्योंकि बैक में हमें बोट नेक बनाना है। इस तरह से देखिए बोट नेक का शेप देने के बाद से हम बैक का गला भी कट कर लेंगे। गला को कट करने के बाद से देखिए इन दोनों पार्ट को साइड में करेंगे और डबल फोल्ड करते हुए कपड़े को लंबाई में रख लेंगे। देखिए लंबाई में कपड़े को डबल फोल्ड कर दिए और ग्यारह इंच जो हमारा टॉप पार्ट रेडी होगा उसको माइनस करके आपको जितना टोटल लेंथ लेना है उतना पे मार्किंग कर लेना है। तो मुझे चौवन इंच बनाना है तो मैं यहाँ पे उतना पे मार्क कर ले रही हूँ। बस आपको टॉप पार्ट को कम करके नीचे वाला जो घेरा वाला हम लंबाई कट कर रहे हैं उसको ले लेना है। अब देखिए फ्रेंड्स, इसको सीधा करेंगे। सीधा करने के बाद से इसको कट कर लेंगे। बस आपको अब कितना लंबाई रखना है उतना माइनस प्लस कर लेना है। टोटल लंबाई देखिए चौवालीस इंच हम नीचे के पार्ट को रखे हैं, चौवालीस इंच, और ऊपर का हमारा ग्यारह इंच रेडी होगा। दोनों मिलाकर के हमारा फुल लंबाई चौवन इंच रेडी हो जाएगा। अब देखिए फ्रंट पार्ट का तो हम कट कर लिए थे, उसी को रख करके बैक पार्ट के लिए भी बिल्कुल उसके बराबर से एक और पार्ट कट कर लेंगे। यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, फुल घेरा में नाइटी हमारा बनेगा इस तरह से अगर आप बनाएंगे तो। दूसरा पीस भी यहाँ पर हम उसी पीस को रख करके कट कर लिए हैं। चौवालीस इंच में दोनों पीस को कट करना है, इसका लंबाई उतना रहेगा। इसको करेंगे साइड में और अब हम यहाँ पे स्लीव कट करेंगे। तो स्लीव के लिए नॉर्मल जैसे स्लीव बनता है वैसे ही बनाएंगे। और आप देख सकते हैं कपड़े को हम फोर फोल्ड करके रखे हैं। बंद भाग मेरे तरफ है, छः इंच लंबाई और ऊपर से हम इसे तीन इंच डाउन कर रहे हैं। साढ़े नौ इंच चौड़ाई लिए हैं बाजू का और सिंपली इसमें बाजू का शेप देंगे। नीचे के साइड मोहरी छः इंच ले लेंगे और डेढ़ इंच मार्जिन का। तो इस तरह से देखिए स्लीव की भी कटिंग हमारा हो गया है। और अब हम आपको इसका स्टिचिंग करके बता रहे हैं। आगे जाके मैं आपको देखिए मशीन पे सारा चीज़ क्लियर करूंगी। सबसे पहले फ्रंट पार्ट को लेंगे और सेंटर में एक कट लगा देंगे। सेंटर में एक निशान बनाने के बाद से देखिए साइड से चार इंच पे मार्क करेंगे और फिर दूसरे साइड भी चार इंच पे एक और मार्किंग कर लेंगे, क्योंकि फ्रिल हमें यहीं से बनाना स्टार्ट करना है। और अब देखिए फ्रेंड, जो चौवालीस इंच लंबाई में हम फ्रंट पार्ट के लिए कट किए थे उसको ले लेंगे एक, एक पार्ट को, दोनों पार्ट बराबर में ही है। और चार इंच जहाँ पे मार्क किए थे वहाँ तक बिल्कुल सीधा सिलना है, कोई फ्रिल नहीं डालना है। और अब चार इंच के बाद छोटा छोटा फ्रिल इसमें लगाएंगे। फ्रिल यहाँ पे आप ज़्यादा चौड़ा ना बनाएं, बिल्कुल छोटा छोटा फ्रिल बनाएं।
इस तरह से देखिए अब सेंटर आ गया है। सेंटर से एक इंच पहले तक ही फ्रिल बनाना है, यानी जहाँ पर आपका सेंटर का कट है दो इंच तक आपको दोनों साइड से मिलाते हुए फ्रिल नहीं बनाना है। अब दूसरे साइड भी हम आ गए हैं और इस साइड से चून को हम पलटा करके ले रहे हैं। देखिए आप देख सकते हैं किस तरह से कर रहे हैं। पहले साइड से हम दूसरे साइड से प्लेट लगा रहे थे, अब हम दूसरे साइड आ गए हैं सेंटर के, तो ठीक उसके साइड लगाते हुए हम प्लेट लगा रहे हैं। यहाँ पर देखिए छोटा छोटा प्लेट बनाएंगे। यहाँ पे चार इंच जहाँ मार्क किए थे वहीं तक फिर से हमें फ्रिल बनाना है। और इस तरह से देखिए बहुत अच्छे से हमारा कवर हो गया। सेम आइडिया से आपको बैक पार्ट में भी फ्रिल बना लेना है जिस तरह से मैं फ्रंट पार्ट में बना रही हूँ। अब देखिए आपको करना क्या है, यहाँ पर बिल्कुल बीचों बीच में एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे। आप देख सकते हैं सबसे पहले बीचों बीच में लाइन ड्रॉ करेंगे और उसके दोनों साइड आधा आधा इंच पे कर लेंगे। देखिए यानी टोटल एक इंच की चौड़ाई में आपको तीनों लाइन ड्रॉ कर लेना है। आप देख सकते हैं सेंटर का जो लाइन है उससे आधा आधा इंच की दूरी पर लाइन ड्रॉ किए हैं और जो बीच वाला लाइन है उसको कट करेंगे, यानी बिल्कुल सेंटर से आपको कट कर लेना है। और यहाँ पे थोड़ा सा तिरछा में जो किए हैं उसको भी आपको कट कर लेना है इस तरह से। कट करने के बाद से फ्रेंड्स देखिए बिल्कुल सीधे में इसको स्टिच करेंगे। यहाँ पे ढाई इंच चौड़ा एक पट्टी लेंगे, जिस पट्टी में हम पेस्टिंग पहले से ही लगा के रखे हैं, और दोनों साइड से आपको एक एक चाप कपड़ा को फोल्ड करना है और इसके ऊपर प्रेस लगा लेना है। देखिए कपड़े को फोल्ड करके प्रेस लगा लिए हैं और इसको फोल्ड करने के बाद आपका एक इंच आना चाहिए। इस चीज़ का आपको खास ध्यान रखना है क्योंकि एक इंच की चौड़ाई में ही हम जो सेंटर का लाइन बनाए हैं उसको बनाए हैं। अब देखिए फ्रेंड्स जो आधा इंच साइड में लाइन ड्रॉ किए थे बस उतना ही कपड़ा आपको अंदर के साइड मार्जिन में डालते जाना है और इस पट्टी को डबल फोल्ड करके स्टिच कर लेना है। देखिए जहाँ पे हम कट लगाए हैं वहाँ पे बिल्कुल अच्छे से आपको स्टिच करना है, कोई भी सल या क्रीज ना आए। मार्जिन में बस आपको उतना ही कपड़ा दबाना है जितना आप आधा इंच साइड में लाइन ड्रॉ किए थे। आप देख सकते हैं किस तरह से मैं पूरे पट्टी को स्टिच कर ली हूँ दोनों साइड से डबल फोल्ड करते हुए। अब एक्स्ट्रा पट्टी को यहाँ से हम कट कर लेंगे और कट करने के बाद से इसको सीधा करके रखेंगे। आप देख सकते हैं किस तरह से मैं स्टिच कर ली हूँ। ऊपर की साइड से आपको गले को बराबर कर लेना है और जितना आपको ओपन रखना है उतना छोड़ते हुए बाकी नीचे की साइड पट्टी को एक दूसरे पर चढ़ाते हुए अच्छे से सेट कर लेना है। यहाँ पर देखिए लास्ट तक सिलाई लगाएंगे। जिस तरह से यहाँ पे कोना बना हुआ है उसी तरह से इसको स्टिच करेंगे।
यहाँ पे अच्छे से बांध लेंगे। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स आप ऊपर की साइड बहुत ही इजीली पहनने में बहुत कंफर्टेबल रहता है इस टाइप का नाइटी। वहाँ पे हुक लगा देंगे और यहाँ पे उरेबी पट्टी हम लिए हैं जिसकी चौड़ाई डेढ़ इंच है और उस उरेबी पट्टी को आपको डबल फोल्ड करते हुए सीधे साइड से स्टिच करके उल्टे साइड फोल्ड कर लेना है। देखिए मैं नाइटी के सीधे साइड से इस पट्टी को स्टिच कर रही हूँ। सिंपली आपको एक चाप कपड़ा मार्जिन में दबाते हुए स्टिच करना है और पट्टी जहाँ भी ख़त्म हो वहाँ पे आपको आधा इंच पट्टी को छोड़ते हुए कट करना है। दूसरे साइड भी देखिए सेम आइडिया से हम पट्टी को स्टिच कर लिए हैं। छोटा छोटा कट लगाएंगे पूरे गले में और कट लगाने के बाद से इसको हम उल्टे साइड फोल्ड कर लेंगे। देखिए अब हम नाइटी को उल्टा कर लिए हैं और जो पट्टी स्टिच किए थे उसको अच्छे से नौखून से बैठाते हुए उल्टे साइड सिलाई लगा देंगे। बहुत ही फिनिशिंग के साथ इस तरह से गला रेडी होता है, बहुत कम टाइम भी लगता है। जो आधा इंच एक्स्ट्रा रखे थे उसको अंदर की साइड फोल्ड करना है। उसके बाद से पट्टी के ऊपर सिलाई लगानी है। तो देखिए फ्रेंड्स फ्रंट का नेक यहाँ पर हमारा बनके रेडी हो चुका है। यहाँ पे एक हुक टक कर देंगे और सेम आइडिया से बैक का भी गला और नीचे का फ्रिल हम रेडी कर लिए हैं, आप देख सकते हैं। बैक का रेडी करने के बाद से अब हम दोनों का आपस में अच्छे से मिलाते हुए शोल्डर ज्वाइंट करेंगे। यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स शोल्डर हम ज्वाइंट कर लिए हैं। शोल्डर ज्वाइंट के बाद से यहाँ पे हम बाजू को लेंगे और बाजू का जो किनारा है पहले से ही हम फोल्ड करके रखे हैं और यहाँ पर एक बार घेरे को चेक कर लेंगे, दोनों का जो घेरा है बिल्कुल सेम आ रहा है कि नहीं। बाजू के सेंटर में कट लगाएंगे और सेंटर कट शोल्डर का ज्वाइंट दोनों को मिलाते हुए इस तरह से मिला लेंगे। उसके बाद से ये बाजू को स्टिच करेंगे। यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स आपको सिंपली एक चाप कपड़ा मार्जिन में दबाते हुए बाजू ज्वाइंट कर लेना है। आगे के आर्म होल में बाजू को थोड़ा सा कट कर लेना है। देखिए अब दूसरे साइड का भी बाजू हम ज्वाइंट कर रहे हैं। दोनों साइड बाजू ज्वाइंट हो जाने के बाद से अब हम इसमें फिटिंग की सिलाई लगाएंगे। आप देख सकते हैं बाजू रेडी हो चुका है। अब आपको सिंपली नाइटी को उल्टा कर लेना है और उल्टा करके अपने साइज के हिसाब से जिस तरह से आप मार्किंग किए हो बिल्कुल नीचे तक आपको सिलाई लगा लेनी है। बाजू का जो भी आपका गोलाई है उतना माप लेना है और इस तरह से इसको स्टिच कर लेना है। तो फ्रेंड्स जब कभी भी आप नाइटी बनाएं तो कुर्ती या फिर ब्लाउज से आपको एक से डेढ़ इंच लूजिंग दे करके बनाना है। यहाँ तक देखिए नीचे तक फिटिंग की सिलाई लगाने के बाद से अब दूसरे साइड भी हम सेम आइडिया से फिटिंग की सिलाई लगा लेंगे।
दोनों साइड नाइटी को फिटिंग करने के बाद से अब हम नीचे का बॉटम फोल्ड करेंगे, आप देख सकते हैं। अब यहाँ पे बॉटम यानी नीचे का जो घेरा है उसको हम डबल फोल्ड करते हुए इस तरह से स्टिच करेंगे। सिंपली हम एक इंच कपड़ा एक्स्ट्रा रखे थे मार्जिन के लिए, उतना ही फोल्ड करते हुए स्टिच करेंगे। नीचे से पूरे घेरे को इसी तरह से स्टिच कर लेना। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पर हमारा नाइटी अब कंप्लीट हो गया है। तो फाइनल लुक आप देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स मैं उम्मीद करती हूँ बताने का तरीका पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें और मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ यार चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को ऑन कर दें, क्योंकि इसी तरह का आसान वीडियो मैं हमेशा अपने चैनल पर अपलोड करती रहती हूँ।